Presenting Arena Square by Empire Arena. इस प्रोजेक्ट को डिजाइन किया है इंटरनेशनल आर्किटेक्ट हफीज कॉन्ट्रैक्टर ने। ये एक रेसिडेंशियल प्लस कमर्शियल प्रोजेक्ट है जिसमें आपको मिलता है separate commercial space for your shops and offices. इसी के साथ आपको मिलता है one, two and three B H K के लग्जरियस रेसिडेंशियल अपार्टमेंट। इस प्रोजेक्ट की एमेनिटीज में आपको मिलता है swimming pool, club house, garden, indoor outdoor game, multipurpose hall, साथ ही साथ और भी बहुत कुछ। इतना ही नहीं, international school, colleges, hospital, railway station, ये सब सिर्फ और सिर्फ पांच से दस मिनट के फासले पे। सो, क्यों रहना ऑर्डिनरी जब मिल रहा है luxury? Do contact for more details. W W W dot arena square dot
in.
लेकिन मुम्ब्रा के अंदर है ना एक अलग है ना रणनीति चालू, वो आपके हक की लड़ाई वाला वोट है, आपकी आज़ादी वाला वोट है। जो दस बारह परसेंट का जो फायदा उठा लेते हैं ना, उसकी वजह से सरकारें गिर रही हैं।
जीत जाते हैं उसके बाद में भी तो जाके शामिल हो जा रहे हैं बीजेपी में। उस
एक तरफ तो उसका सत्कार करते हैं श्रीकांत शिंदे का, अरे बोलो वो खुल करके वो बीजेपी वाला है, खासदार करता क्या, वो आया कितनी बार यहाँ पर।
वैशाली दरेकर ने मुम्ब्रा को दरकिनार कर दिया है।
दोगले नेताओं की जैसी नहीं है कि जो रहे तो किसी और पार्टी में रहे, लेकिन है ना सत्कार जो है वो श्रीकांत शिंदे का कर रहे हैं।
केस से डर के आदमी भाग जा रहा है दूसरे पार्टी में, ये तो सोचिए। एन सी पी के लोग जो है एक अलग रैली निकालेंगे, कांग्रेस के लोग अलग निकालेंगे।
जितेंद्र आव्हाड हमारा हाथ पकड़ करके साथ में चलेंगे।
मुम्ब्रा के बहुत से ऐसे लोग हैं जो बोल रहे हैं वैशाली दरेकर कौन है हम जानते ही नहीं है।
मत जानो, मत जानो।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. जिस तरह से लगातार गर्मी बढ़ती जा रही है, इसी तरह से चुनावी सरगर्मी भी काफ़ी तेज़ हो गई है। कांग्रेस के नेता वसीम सैयद हमारे साथ हैं। हम बात करेंगे कि ख़ास तौर पर वोट परसेंटेज जो है, यानी कि वोट मतदान देने के वक्त जो है वो लोगों की काफ़ी संख्या कम होती है। किस तरह से लोगों में जागरूकता आए कि मतदान जो है लोग घर से निकलकर बड़ी संख्या में वोट करें, क्योंकि वोट ही एक ऐसा ज़रिया है जिसकी वजह से आप एक सही उम्मीदवार चुन सकते हैं। वसीम भाई, क्या बताएंगे, चुनाव प्रचार बहुत तेज़ी से हो रहा है, नामांकन भी हो रहा है। आज कल्याण लोकसभा के जो श्रीकांत शिंदे हैं उनका भी नामांकन आज था और वैशाली दरेकर कल्याण लोकसभा की जो है उनका भी नामांकन हुआ। लेकिन वोट परसेंटेज की बात हो रही है कि काफ़ी लोग वोट डालने के लिए नहीं जाते हैं, तो उनके बीच में एक जागरूकता लाना बहुत ज़रूरी है।
सबसे पहले तो इस्लामुद्दीन भाई एक बात आपको बता दूं कि आज जो है वो बीजेपी वालों ने अपना नामांकन दाखिल किया और इंडिया ब्लॉक की वैशाली दरेकर का तीस तारीख को ऑलरेडी हो चुका था। एक्चुअली ये लोग डरे हुए हैं, इनके कैंडिडेट भी बहुत देर देर से फाइनल हो रहे हैं। जैसे कि राजन विचारे के सामने जो एकदम कमज़ोर कैंडिडेट है नरेश मस्के, उसका नाम का ऐलान जो है वो कल हुआ है। आज आपको पता होगा बालिया मामा जो भिवंडी से आ, हमारे प्रत्याशी हैं इंडिया ब्लॉक के, जिस तरीके से भीड़ देखी गई है, वो भीड़ देख करके मुझको लग रहा है कि कपिल पाटिल जो है वो अपनी सभाएं रद्द कर चुके होंगे और उनको ये बात समझ में आ गई कि वो ये चुनाव हार रहे हैं। अब बात इसमें ये समझने की है कि ये जोश जो है इंडिया ब्लॉक के लोगों के साथ है, लेकिन मुम्ब्रा के अंदर है ना एक अलग है ना रणनीति चालू है। कुछ लोग है ना ज़बरदस्ती आकर के एक प्रोपेगेंडा फैला रहे। क्या प्रोपेगेंडा फैला रहे कि भैया छुट्टी का टाइम है, गर्मी बहुत रहेगी, वोटिंग नहीं होगी। आपके चैनल के ज़रिए से मैं सबसे पहला तो मुम्ब्रा वालों को ही नहीं बल्कि जहां तक के आपके चैनल की रीच है, जहां तक के भी ये मैसेज जा रहा होगा, उनसे ये अपील करना चाहता हूं कि इस बार का जो वोट है वो सिर्फ एक आम सामान्य वोट नहीं, सिर्फ एक सरकार को चुनने का वोट नहीं है, सिर्फ एक पंत प्रधान को या प्राइम मिनिस्टर को चुनने का वोट नहीं है, बल्कि इस बार का जो वोट है वो आपके हक की लड़ाई वाला वोट है, आपकी आज़ादी वाला वोट है, आपके संविधान को बचाने वाला वोट है, आपको इस बात की आज़ादी देने वाला वोट है कि आप क्या खाओगे, क्या पहनोगे, किस तरीके से रहोगे, क्या आप बोलोगे, कौन से मज़हब के ऊपर आप आज़ादी के साथ चलोगे। तो इस बार अगर छुट्टी भी आती है और अगर आपके बच्चे आपसे ज़िद करते हैं कि हमको घूमने जाना है, हमको गांव जाना है, हमको नानी के पास जाना है, हमको दादा के पास जाना है, तो उनसे अपील करना, बेटा इस बार जो है वो हम यहाँ घर पर रह करके वोट करेंगे और वोट कर करके आपको उस चीज़ की आज़ादी दिलाएंगे आने वाले दिनों के अंदर आप जो है वो सुकून के साथ, हिफाजत के साथ अपने घरों में रह सकेंगे। तो मुम्ब्रा के अंदर ख़ास करके यह अपील की जानी चाहिए और आसपास के हर इलाकों के अंदर कि इस बार जो है वो हंड्रेड परसेंट मतदान करें। जो दस बारह परसेंट का जो फ़ायदा उठा लेते हैं ना, उसकी वजह से सरकारें गिर रही हैं। हालांकि इनके पास अभी पब्लिक नहीं है, लेकिन अगर हमने हंड्रेड परसेंट वोटिंग कर दी, कुछ लोग बोल रहे हैं
वोटिंग करने के बाद भी अगर जीत जाते हैं, उसके बाद में भी तो जाके शामिल हो जा रहे हैं बी जे पी में, उसके लिए क्या करेंगे?
नेता गद्दार निकले ना, बात समझने की, ये गद्दार नेता ही आज आकर आपको बोल रहे हैं ना। आज आज अगर श्रीकांत शिंदे, मेरी समझ में नहीं आता लोग श्रीकांत शिंदे का नाम क्यों नहीं लेते, ऐसा क्या डर है उससे, क्या करेगा ज़्यादा से ज़्यादा। यहाँ पर एक एक अजीब अजीब सी लॉबी है जिनका लेना देना होगा। एक तरफ तो उसका सत्कार करते हैं श्रीकांत शिंदे का, अरे बोलो वो खुल करके वो बी जे पी वाला है, बोलो ना क्या करेगा ज़्यादा से ज़्यादा, खासदार करता क्या, वो आया कितनी बार यहाँ पर, वो सिर्फ नाच गाने के अलावा कौन से फंक्शंस में दिखाई दिया यहाँ पे। वो बता रहा है अंबरनाथ के अंदर मैंने ये किया, टिटवाला में मैंने ये किया, आसनगांव में मैंने ये किया, मुम्ब्रा कहाँ था, मुम्ब्रा कहाँ था बताओ, मुम्ब्रा तुम्हारी कॉन्स्टिट्यूंसी में नहीं आता है। और अगर तुमने काम किए तो बोलो ना मैंने मुम्ब्रा में भी काम किया।
एक
कल्याण लोकसभा की जो उम्मीदवार अभी उतारा गया है, उद्धव ठाकरे गुट के तरफ से जो उतारा गया है वैशाली दरेकर, वो हर जगह चुनाव प्रचार कर रही हैं, लेकिन मुम्ब्रा क्यों नहीं आ रही हैं? ऐसे मुम्ब्रा के लोगों का कहना है कि वैशाली दरेकर ने मुम्ब्रा को दरकिनार कर दिया है, आ ही नहीं रहे मुम्ब्रा।
<laughs> ये दरकिनार और दरकार बात समझने की है। कुछ लोगों को कुछ चीज़ें दरकार है, इसके लिए उनको वो दरकिनार नजर आ रही है। एक बात समझिए, तीस तारीख को नामांकन हुआ है खाली उनका, तीस तारीख को, और वो पहले से दो टर्म की वो नहीं है, और यहाँ के दोगले नेताओं की जैसी नहीं है कि जो रहे तो किसी और पार्टी में रहे, लेकिन है ना सत्कार जो है वो श्रीकांत शिंदे का कर रहे हैं। अरे मैं एकदम चैलेंज से बोलता हूँ आपके इसके ऊपर, अगर ये मर्द के बच्चे हैं, अगर ये बोलते हैं ना कि इनके नाम के ऊपर वोट गिरते हैं, तो जो जो उसका सत्कार कर रहे हैं ना वो जाके पब्लिक में बोले कि मेरे नाम की वजह से ना श्रीकांत को वोट दो, ये बीजेपी वाला है इसको वोट दो। गारंटी से बोलता हूं। चलो,
तो मुम्ब्रा शहर में श्रीकांत शिंदे आए थे, उनका तो बहुत लोगों ने सम्मान सत्कार किया है।
अरे वो सत्कार
जो एन सी पी के हैं, शरद पवार एन सी पी गुट के नेता, उन लोगों ने भी उनका सम्मान सत्कार किया।
कैसे कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं?
अरे किया ना सम्मान सत्कार, आप बोल रहे हैं कैसे कर सकते?
अरे लेकिन उन... नहीं करना चाहिए उनको, जो भी कर रहा है उसको भी नहीं काय को करेंगे?
क्यों नहीं करना चाहिए? क्यों नहीं करना है? क्यों नहीं करना?
नहीं नहीं, मैं बीजेपी, मैं आज बोल रहा हूँ मैं बीजेपी मुखालिफ हूँ, तो मैं उनका सत्कार करूंगा जाके, मोदी आएगा तो। अरे पंतप्रधान रहेगा तो भी नहीं करूंगा, नहीं करूंगा पंतप्रधान। मैं कैसे गुजरात भूल जाऊं? लोगों को बाबरी याद दिलाने वाले, लोगों को बाबरी याद दिलाने वाले, नहीं नहीं, काय के लिए उम्मीदवार?
नहीं, एक कल्याण कल्याण लोकसभा कल्याण लोकसभा के उम्मीदवार है, तो अगर आते हैं तो उनका सम्मान सत्कार क्यों नहीं करेंगे?
नहीं नहीं, हमारे समात, हमारी सोच वाले ही नहीं है ना उम्मीदवार वो।
आपके सोच के कौन है फिर?
हमारे हम गोडसे सोच, हमारी गोडसे सोच वाले।
आपके सोच के कौन है?
कल्याण लोकसभा चौबीस, मैं बता रहा हूं, मेरी सोच गांधीवाद सोच है।
आपकी सोच कौन है?
चौबीस कल्याण लोकसभा के अंदर जो गांधीवाद सोच के साथी होगा हम उसके साथ रहेंगे, हम उसका सत्कार करेंगे। जो गोडसे वाला होगा,
अभी आप आप किसका जो चुनाव प्रचार करेंगे, श्रीकांत शिंदे का या वैशाली दरेकर का?
इंडिया ब्लॉक, कौन श्रीकांत शिंदे? मैं तो डायरेक्ट बोल रहा हूं, कौन श्रीकांत शिंदे? एक्स हो गया, खासदार था।
मैं खासदार नहीं बोल रहा हूँ, श्रीकांत शिंदे का बोल रहा हूँ, उनका प्रचार करेंगे या वैशाली दरेकर का जो है प्रचार?
नहीं नहीं, मैं बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं खासदार था। लोग डर रहे हैं ना। नहीं नहीं Islamuddin भाई, जो लोग डर रहे हैं ना, मैं वैशाली दरेकर का करूंगा, इंडिया ब्लॉक का करूंगा, मैं कांग्रेस का रिप्रेजेंटेटिव हूं,
आप प्रचार किसका? वैशाली दरेकर, वैशाली दरेकर किस पार्टी से जो उम्मीदवार पे?
मशाल से उबाठा, उद्धव बाला साहब ठाकरे,
कौन सी पार्टी है? शिवसेना ना,
उद्धव बाला साहब ठाकरे,
उद्धव बाला साहब ठाकरे शिवसेना ना,
हाँ उद्धव बाला साहब शिवसेना ही रहेगी ना।
है ना, उन्हीं उन्हीं की प्रचार है।
हाँ
आप बोले कि हमारी सोच, तो उद्धव ठाकरे भी कह चुके हैं कि हमने हमें गर्व है, हमने जो है बाबरी गिर, बाबरी पे जो है गिराया।
उन्होंने कहा, उन्होंने सामना में ये भी आया कि बुर्का पर पाबंदी लग लग जाएगी सामना पेपर में, ठीक है, तो आप आप भी तो उनको समर्थन कर रहे हैं।
उन्होंने कहा उन्होंने कहा मैं अच्छा आपके आपके स्टेटमेंट से किसको मैं बता रहा हूं ना आपको, आप ये क्या बात बोल रहे हो कि उद्धव बाला साहब ठाकरे ने कहा था, लेकिन अभी एक दिन पहले जे देवेंद्र फडणवीस, यही भाजपा वाला, ये गाना गाकर बोलता है, नहीं मेरी बात सुन, नहीं कोई चीज रिपेंट कर ले, अगर कोई चीज को उसके दिल में ख्याल आ जाए कि भैया मुझसे गलत हुआ, मुझसे ये गलत हुआ, आज मैं आज का उसका वो बता रहा हूँ, उद्धव बाला साहब ठाकरे ने बोला कि जितने भी मुसलमान इस वक्त यहाँ पर जो देश को प्यार करते हैं वो हमारे साथ जुड़े और हम उनके साथ हैं।
सोच, मैं क्या बोल रहा हूँ, सोच तो मिली जुली रही है ना। आज कह रहे हैं साथ है, उस वक्त तो और कुछ कहा। ऐसे भी क्या लग रहा है आपको कि सिर्फ मुसलमानों के साथ ही खेल हो रहा है ना? जब जैसे जो आ रहा है अपना बयान बदली कर दे रहा है कि मैंने पहले कहा था, अभी नहीं, अभी मैं मुसलमान के हित में हूँ।
नहीं नहीं कौन तो मुसलमान नहीं तो मुसलमान क्या करना चाहिए? नहीं मुसलमान क्या बी जे पी को वोट करना चाहिए?
मुसलमान किसको चुने? नहीं तो कौन सी पार्टी को चुने? जिस पार्टी को चुन के लाते हैं वो भी तो जाके शामिल हो जाते हैं।
देखिए दो दो नहीं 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 दो दो चीज समझ लीजिए, दो चीज, दो सांप है काटने के लिए आए हुए, एक कम जहरीला है और एक है ना ना
अभी बी जे पी से कितनी पार्टी शामिल, कितनी पार्टियों का मिलाप है? सिर्फ मुसलमान ही नहीं, पूरे हिंदुस्तान की जनता ना कहीं ना कहीं अपने आप को एक ठगा महसूस करती है कि हमने वोट किसको डाला और किसको खिलाफ डाला, किसको अगेंस्ट करके हमने जिताया, और वही लोग जाकर मिल जा रहे हैं। तो ऐसे में जनता ही परेशान हो रही है ना।
कौन भागा इस्लामुद्दीन में, कौन भागा वो तो देखो ना, ये भगोड़ी फैमिली से हैं लोग।
तो जिसे लोग चुनकर ला रहे हैं वही भाग के जाके शामिल हो जा रहे हैं ना।
नहीं नहीं चुनकर ला रहे नहीं, ये क्यों हो रहा है कि ये टुकड़े टुकड़े में जा रहे ना, एक बार इनके यहाँ से सत... खरीदार कौन कर रहा है?
कांग्रेस ने क्यों नहीं उतारा कल्याण लोकसभा से उम्मीदवार, बताइए ना।
नहीं ये पहले से इनकी सीट थी ना,
क्या कांग्रेस की क्या वोट परसेंटेज क्या है थाने में, बताइए ना।
ये ये पहले से।
मुम्ब्रा कलवा थाने में कांग्रेस की वोट परसेंटेज क्या है?
देखिए कांग्रेस से ज्यादा बलिदान देने वाला, कांग्रेस से ज्यादा देश के हित में सोचने वाला कोई नहीं हो सकता। अगर चाहता नहीं नहीं
ठीक है, वो मैं मानता हूँ, लेकिन वोट परसेंटेज क्या है कल कलवा मुम्ब्रा थाना में कांग्रेस की? कांग्रेस क्यों नहीं उम्मीदवार उतारी?
अरे ये कांग्रेस ही थी जिसके सपोर्ट के ऊपर पिछली बार जो वो पाटिल था, बाबाजी पाटिल था, उसको दो लाख छियासी हजार वोट मिल गए थे। ये कांग्रेस ही है। कांग्रेस एक सोच, एक विचार है। इस्लामुद्दीन में मेरा एक बात ये है कि गोडसेवादी सोच और गांधीवादी सोच के अंदर फर्क होना पड़ेगा। अगर हमने आज भी वही सोच रखी कि भैया ये लोग जो है वो पहले ऐसे थे, अगर इनको इस बार नहीं रोका गया ना तो इस देश के अंदर सी ए एन आर सी लागू हो जाएगा। इस देश के अंदर आपको है ना अखंड भारत का जो लोग के जो नारा है जिसके अंदर सिर्फ वो हिंदू लोगों को देखना चाहते हैं। अच्छा सिर्फ हम इससे पीड़ित नहीं है, हर वो समाज
लेकिन कांग्रेस के लोग भी अभी इंदौर में देखिए क्या हुआ, चले गए वो, सत्रह साल पुराना केस था, रजिस्टर हो गया नामांकन के फिर वो चले गए।
नहीं कौन, देखिए बात मैं क्या बोल रहा हूँ, कांग्रेस को दोष देने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये चीज़ है, ये जो यहाँ पे दिमाग में फैलाया जा रहा है ना इस्लामुद्दीन भाई कि ये भाग,
है? एक केस एक केस से डर के आदमी भाग जा रहा है दूसरे पार्टी में, ये तो सोचिए।
तो ऐसी पार्टी को ही छोड़ दो ना, कांग्रेस चाहती तो ये कर सकती थी ना, लेकिन कांग्रेस ने जो है वो इस देश की जमहूरियत को बाकी रखा। ये कांग्रेस है। कांग्रेस अगर रह जाती तो ये सब नहीं होता।
नहीं, क्या हुआ इंदौर में आप बताइए ना, क्या हुआ इंदौर में, मैं आपसे सुनना चाहता
नहीं, वो कोई भागा ना। देखो देखो भागो और गद्दारों के लिए एक एक स्टेट सी सीधी सी बात है भैया, अगर मैं आज सही हूँ और मैं कुछ बोल रहा हूँ तो मेरी बात नहीं सुनी जा रही है, सच सुना जा रहा है। लेकिन अगर सामने वाले ने गद्दारी की तो वो उसकी गद्दारी को है ना उस चीज़ के अंदर हाईलाइट किया जाएगा। इसके लिए मैं बोलता हूँ, अगर किसी की पार्टी छीन लेना सही है तो उसको सही बोलो, लेकिन ये गद्दारी है इस बात को खुल करके बोलो। इस चौबीस कल्याण लोकसभा इलेक्शन के अंदर एक बात आपको समझना पड़ेगी कि ये भगोड़े लोग हैं जिन्होंने यहाँ से छोड़ करके नई पार्टी बनाने के लिए लोगों को मजबूर किया और अपनी गद्दारी के सबब के ऊपर इन्होंने सत्ता हासिल की। सत्ता हासिल करने के बाद भी ये कामयाब नहीं हो पाए। ये लोगों को डरा रहे, जो टैक्टिक्स है ना, प्रेशर टैक्टिक्स, तेरे पीछे,
हूँ। तो डर रहे तो डरा रहे ना, अगर नहीं डरेंगे आप तो कौन डराएगा?
हाँ तो वो डरे हुए लोगों को छोड़ दो, डरे हुए लोगों को छोड़ दो। मेरा एकदम खुला खुला आह्वान है, ये पीछे से समर्थन है, हम पीछे से आपके साथ हैं, हम आपके लिए है ना काम करेंगे, ऐसे लोगों को ही साथ में मत लो, कोई जरूरत नहीं ऐसे लोगों की।
अभी आप वैशाली दरेकर के लिए आप प्रचार करेंगे, यहाँ के जो विधायक हैं वो भी उनको साथ लेकर चल रहे हैं वैशाली दरेकर का, लेकिन आपके जो कांग्रेस के यहाँ के लीडर हैं विक्रांत चौहान, उन्होंने पिछले दिनों एक मीटिंग अरेंज की, वैशाली दरेकर को बुलाया, वैशाली दरेकर आई ही नहीं, अवार्ड के खिलाफ भी उन्होंने बयान दिया। तो ऐसे में मुम्ब्रा में कांग्रेस और एन सी पी से जमी नहीं रही है, तो वो लोग, आप लोग कैसे दरेकर को लेके मुम्ब्रा में जो है एक वोट मांगेंगे, कैसे प्रचार करेंगे?
दो चीज़ें दो चीज़ें मैं दो चीज़ें क्लियर कर, नहीं नहीं
इसका ऐसा मतलब हो गया कि एन सी पी के लोग जो है एक अलग रैली निकालेंगे, कांग्रेस के लोग अलग निकालेंगे वैशाली दरेकर के लेके,
नहीं नहीं इंडिया ब्लॉक के लिए बता रहे ना, इंडिया ब्लॉक के लिए नेता बनकर अगर कोई आएगा तो हमारे लिए नेता राहुल गांधी है, खुली बात।
एकता नहीं है।
नेता बनकर के अगर कोई आएगा तो हम उसके,
राहुल गांधी आए और चले गए। अभी लोकसभा चुनाव है, लोकसभा चुनाव में ही आप लोग राहुल गांधी की बात को लेकर मन मुटाव रखे हैं, वो अलग प्रचार कर रहे हैं, आप बोल रहे हैं हम अलग रहेंगे।
मैं बता रहा हूं, नहीं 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 मन मुटाओ
तो जब आप ही लोग में एकता नहीं है तो लोगों को जोड़ोगे कैसे?
नहीं, क्यों रहेंगे अलग? नहीं, हम साथ में रहेंगे ना। अरे हम कहाँ बोल रहे हैं, हम कहाँ बोल रहे हैं हम अलग रहेंगे? हम बोल रहे हैं हम साथ में निकलेंगे, हम घर घर निकलेंगे, हम हर एक घर के अंदर जाएंगे। अगर जितेंद्र आव्हाड हमारा हाथ पकड़ करके साथ में चलेंगे, हम उनका हाथ पकड़ के साथ में लेकर चलेंगे। हम खुल करके बोल रहे हैं, हम थोड़ी मोदी के साथ जाएंगे, हम थोड़ी राजन के साथ जाएंगे। हम तो सीधी सी बात है, हम जो है वो इंडिया ब्लॉक का प्रचार करेंगे। हमारे साथ समाजवादी पार्टी के अब्दुल मन्नान भाई भी होंगे, आदिल खान आजमी भी होंगे। हम हमारा हाथ हाथ में हाथ लेकर के सबके साथ चलेंगे। ये रूमर फैला करके कुछ नहीं होने का। विक्रांत जी चौहान ने ये कहा कि हमारे नेता राहुल जी है, हमारे नेता जितेंद्र आव्हाड नहीं है। हमारे नेता कौन है? राहुल जी है। वैसे मेरा नेता डी सी सी प्रेसिडेंट कौन रहेगा? विक्रांत जी चौहान रहेगा।
सीधी सी बात है। तो मैं तो वही कांग्रेस की विचारधारा के साथ काम करूंगा ना। हाँ, हम बोल रहे हैं, हम हमारे साथ, हम बोल रहे हैं हम जितेंद्र आव्हाड का हाथ पकड़ करके साथ में लेके चलेंगे। हम बोल रहे हैं यहाँ पर अगर आ, समाजवादी पार्टी से आदिल खान आजमी साहब रहेंगे, हमारे बड़े भाई है, अब्दुल मन्नान भाई है, हम उनके साथ मिलकर के चलेंगे। जितनी हमारी अलाइंस पार्टी है, हम हर घर तक के जाएंगे, हम खुल करके श्रीकांत शिंदे का विरोध करेंगे, उसके खिलाफ प्रचार करेंगे। हम मर्द की तरह आएंगे सामने, हम छुप करके नहीं आएंगे।
कितना लीड दिलाएंगे वैशाली दरेकर को?
मैं बोल रहा हूं कम से कम है ना साठ पैंसठ हजार मिलेंगी यहाँ से लीड।
मुम्ब्रा के बहुत से ऐसे लोग हैं जो बोल रहे हैं वैशाली दरेकर कौन है, हम जानते ही नहीं है।
मत जानो, मत जानो, खाली इतना जानो कि मोदी के खिलाफ वोट देने का है, एकदम सिंपल, नफरत के खिलाफ मोहब्बत को वोट देने का। कोई जरूरत नहीं कुछ जाने की, कुछ नहीं। वो आके तुम्हारे से पूछते क्या कि तुम सेक्युलर है क्या नॉन सेक्युलर है, सिर्फ इतना देखने का है। कमल के अगेंस्ट में जो भी है, तीर धनुष बाण जो उसके खिलाफ जो भी है, मशाल यहाँ की निशानी है, मशाल के ऊपर वोट देना है बीस तारीख को। उसके अलावा हमारे जहन में कुछ नहीं है। हर घर पे जाकर हम अपील करेंगे, हर घर पे जाकर के। और मैं क्या अपील करूंगा, मैं समझता हूँ उलमाओं ने ऑलरेडी इसकी मुहाज संभाल लिया है। हर मंदिर के अंदर, हर चौक सभा के अंदर, हर गुरुद्वारे के अंदर इस बात एकदम क्लियर हो गया है। अब की बार, अब की बार गिर गई है सरकार।
तो उलमा मतलब तो आपने सुना कि आ, किस तरह से मुम्ब्रा कौसा में आ, चुनाव को चुनाव जो बीस मई को होने वाली है उसमें ज़्यादातर लोगों को मतदान करने के लिए जो है कहा जा रहा है और ख़ास तौर पर कहीं ना कहीं जो है ये एक चुनावी संग्राम है। और कल्याण लोकसभा से एक तरफ वैशाली दरेकर हैं उद्धव गुट से और दूसरी तरफ जो है शिंदे गुट से श्रीकांत शिंदे हैं। अब देखना ये है कि आखिर जनता किसे पसंद करती है।